Hello friends, welcome to SEEKHSHA। कैसे हैं आप सब? आशा करते हैं अच्छे होंगे सभी लोग। तो दोस्तों, current affairs and development issues का लेक्चर नंबर 9 है। UPSC, EPFO, ao/eo exam के लिए तो इम्पोर्टेंट रहेगा ही। हर वीडियो में बताता हूँ कि बाकी के अगर आप एग्जाम्स दे रहे हो, यूपीएससी का कोई और एग्जाम दे रहे हो, सीडीएस का, आईएएस का, civil services का आपका जो होता है, State services के जो आपके एग्जाम्स होते हैं, उन सब में भी आपको ये काम आने वाले हैं। ओके, तो अगर आप बाकी के एग्जाम्स दे रहे हो तो उसके लिए भी इंपॉर्टेंट है, और अगर आपका कोई फ्रेंड है जो वो एग्जाम्स दे रहा है तो उसके साथ भी आप इसको शेयर ज़रूर करें। और कोई भी डाउट होता है तो वो कमेंट सेक्शन में पोस्ट करें। और कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन मैं हमेशा शेयर करता हूँ। कुछ बच्चों का कमेंट आया हुआ था कि सर आप कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन अगर कॉन्टैक्ट करना हो तो या तो आप कमेंट्स के थ्रू कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, नहीं तो आप मेल कर सकते हैं Seekshit at the rate Gmail dot com के ऊपर। Seekshit S double E K H S H I T at the rate Gmail dot com. Okay, या फिर आप व्हाट्सएप कर सकते हैं nine zero four one two double four six eight nine number पर व्हाट्सएप ही कीजिएगा, डायरेक्टली कॉल करोगे तो वो नहीं उठ पाएगा फ़ोन। व्हाट्सएप करो, व्हाट्सएप पे मैं आपको अगर, अ, मैसेजेस के थ्रू होगा तो मैसेजेस के थ्रू, अगर ऐसा कुछ होगा कि कुछ आपको इंपॉर्टेंट कॉल पे डिस्कस करना है तो हम टाइम सेट करेंगे, उसके लिए मैं आपको टाइम दूंगा कि इस टाइम आपने कॉल करना है, तब आपने कॉल करना है। पूरा दिन कॉल उठा पाना बहुत मुश्किल हो जाता है। कई बार बच्चे बहुत ऑड टाइम्स के ऊपर कॉल कर देते हैं, रात को 10 बजे, 11 बजे, वो मैस, और फिर वो कॉल ना उठाओ तो वो नाराज़ हो जाते हैं। ठीक है, तो वो पॉसिबल नहीं है, बाकी भी काम करने होते हैं, कंटेंट भी प्रिपेयर करना होता है, तो अगर पूरा टाइम मैं कॉल ही उठाता रहूँगा वो नहीं हो पाएगा। ये मैं पिछले वीडियो में भी बताया था। ठीक है, तो व्हाट्सएप पर आपने मैसेज ड्रॉप करना है, थोड़ा टाइम भी लग सकता है मैसेज को रिस्पॉन्ड करने में या आपकी क्वेरी को रिस्पॉन्ड करने में, तो पेशेंस आपने रखनी है। ओके, चलिए तो लेक्चर 9 शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन देखेंगे, प्रोसेस वही रखेंगे, क्वेश्चन आएगा, खुद से आंसर करने की कोशिश करेंगे एंड आगे चलेंगे। january 2021 ही अभी तक कंटिन्यू कर रहे हैं। 8 लेक्चर्स ऑलरेडी जनवरी के कंटेंट के ऊपर देख चुके हैं, ये 9th लेक्चर है january 2021 का। ओके, सो january 2021 में आपके 5th नेशनल कायाकल्प अवार्ड्स जो हैं वो डिस्ट्रीब्यूट किए गए थे 2019-20 के लिए, और अवार्ड्स दिए थे हर्षवर्धन ने, जो आपके यूनियन मिनिस्टर हैं, ओके, ऑफ हेल्थ। तो सीधा सा सवाल है कि ये जो नेशनल कायाकल्प इनिशिएटिव है ये किसके अंडर लॉन्च किया गया था, कौन सी स्कीम के अंडर? जन आरोग्य योजना के अंडर, सुरक्षा बीमा योजना के अंडर, स्वच्छ भारत मिशन के अंडर, या फिर मेंस्ट्रुअल हाइजीन स्कीम के अंडर? सीधा सा क्वेश्चन है, इस तरह के फैक्चुअल क्वेश्चंस आपको पता होने चाहिए। ओके, तो खुद से आंसर करने की कोशिश करेंगे, उसके बाद इसका सोल्यूशन देखेंगे। तो आंसर इस केस में क्या हो जाएगा? आंसर होगा इसका आपका option number C, Swachh Bharat mission. ठीक है, जो आपके नेशनल कायाकल्प अवार्ड्स हैं ये स्वच्छ भारत मिशन के अंडर दिए जाते हैं। फिफ्थ था इस साल जो डिस्ट्रीब्यूशन हुआ है ये फिफ्थ था, ये भी याद रखेंगे।
वो इस तरह से भी कंफ्यूज करने की कोशिश कर सकता है कि the first national Kayakalp awards was were given in January 2021 और द फोर्थ, ठीक है, स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन में। ऑलराइट, और ये बेसिकली स्वच्छ भारत मिशन के अंडर 2015 में इनको शुरू किया गया था ताकि इंश्योर किया जा सके हाइजीन और क्लीनलीनेस पब्लिक हेल्थ फैसिलिटीज के अंडर, ठीक है। तो इसके अंडर पब्लिक हेल्थ फैसिलिटीज की हाइजीन और क्लीनलीनेस के हिसाब से उनको अवार्ड्स दिए जाते हैं। ऑलराइट, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। वंस अगेन फैक्चुअल क्वेश्चन, मैंने आपको पहले भी बताया फैक्चुअल और स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चंस का मिक्स करेंगे, दो तीन फैक्चुअल देखेंगे, बाकी स्टेटमेंट बेस्ड भी देखेंगे ताकि तैयारी अपनी कॉम्प्रिहेंसिवली कंप्लीट हो जाए, ठीक है। तो India, what was India's passport rank in Henley passport index, ठीक है, ग्लोबल रैंकिंग्स रिलीज हुई थी जनवरी मंथ में, तो हेनले पासपोर्ट इंडेक्स रैंकिंग्स निकालता है अकॉर्डिंग टू कंट्री। देखो कंट्रीज के पास वीजा फ्री एक्सेस होता है ना कंट्रीज का, ठीक है, तो अकॉर्डिंगली जिस कंट्री के पास जितनी ज्यादा कं-, अ, बाकी के देशों ने उनको वीजा फ्री एक्सेस दिया हुआ है उस कंट्री के सिटीजन्स को, उस हिसाब से रैंकिंग यहाँ पर होती है। तो इंडिया का क्या रैंक था, once again direct factual question है, तो आंसर इस केस में क्या होगा, आंसर होगा ऑप्शन बी 85, 85 will be the correct answer. Okay, तो हेनले पासपोर्ट इंडेक्स 85 हमारी रैंकिंग थी, हमारा जो वीजा फ्री स्कोर था 58 था, यानी कि इंडियन सिटीजन्स को 58 कंट्रीज जो हैं वो बिना किसी वीजा के आप वहां पर जा सकते हो, ठीक है जी। और इंडिया ने अपना ये एटी फिफ्थ रैंक तजिकिस्तान के साथ शेयर किया है। 2020 में इंडिया का रैंक एटी फोर्थ था, यानी कि हमारा रैंक जो है वो डिक्लाइन हुआ है। इस तरह की स्टेटमेंट्स भी पता होनी चाहिए। वो डायरेक्टली एक स्टेटमेंट डाल देगा कि according to the Henley passport index the rank of India improved in 2021 as compared to 2020। Directly ये स्टेटमेंट डाल देगा, तो ये स्टेटमेंट क्या हो जाएगी, गलत हो जाएगी, क्योंकि इंप्रूव्ड नहीं है, खराब हुआ है अपनी रैंकिंग, अपन एटी फिफ्थ पे चले गए, ठीक है। और इस इंडेक्स को टॉप किसने किया ये भी पता होना चाहिए, जापान ने टॉप किया है। जापान के पास सबसे ज्यादा एक्सेस है वीजा फ्री, ठीक है, अराउंड 191 कंट्रीज जो है वो जापानीज सिटीजन्स को वीजा फ्री एक्सेस देती हैं, और जापान ने ये थर्ड कॉन्जिक्यूटिव ईयर के लिए टॉप किया है। ओके, तो ये इस तरह की इंफॉर्मेशन आपके पास सारी होनी चाहिए, डायरेक्टली क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। Third question, lumpy skin disease जिसको एलएसडी भी कहा जाता है, उससे रिलेटेड आपको स्टेटमेंट्स कंसीडर करनी है। सबसे पहला स्टेटमेंट कहता है कि ये एक वायरल इन्फेक्शन है कैटल के अंदर। देखो किसी भी डिजीज के बारे में अगर क्वेश्चन आता है, चाहे वो ह्यूमंस का डिजीज है चाहे वो एनिमल्स का डिजीज है, एक चीज जो आपने सबसे इंपॉर्टेंट आपको पता होनी चाहिए कि वो डिजीज किससे होता है। वो वायरल से, वायरल डिजीज है यानी किसी वायरस से होता है, बैक्टीरिया से होता है, प्रोटोजोआ से होता है, वो आपको पता होना चाहिए, वो बहुत इंपॉर्टेंट है। दूसरा स्टेटमेंट कहता है कि ये जो डिजीज है ये सिर्फ, ओनली वर्ड यहां पर आ जाता है, सिर्फ सलाइवा या कंटेमिनेटेड वाटर या फूड के थ्रू ही फैलता है। ओनली वर्ड इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो आंसर आपको बताना है कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है, पहला, दूसरा, दोनों या नीदर। बताइए। लंपी स्किन डिजीज, ओके, तो आंसर इस केस में क्या होगा? आंसर होगा ऑप्शन ए, क्योंकि पहला स्टेटमेंट बिल्कुल सही है, ये वायरल इन्फेक्शन है। दूसरा स्टेटमेंट गलत है क्योंकि ये और भी वेज में जो है स्प्रेड हो सकता है। तो थोड़ा सा इसके बारे में देख लेते हैं। ओके, सो कैटल और बफेलो, वाटर बफेलो को ये इन्फेक्ट करता है and it is because of a pox virus, lumpy skin disease virus, LSDV जिसको कहा जाता है, तो वायरल डिजीज है। पहला स्टेटमेंट इसी वजह से करेक्ट था। ओके, एंड इंडियन बोवाइंस को इसने रिसेंटली अटैक करना शुरू किया है इस वायरल डिजीज ने, इसी वजह से ये न्यूज में था और इसी वजह से हमने इसके लिए ऊपर क्वेश्चन जो है वो बनाया है। पहली बार इंडिया में इस डिजीज के केसेस जो है वो रिपोर्ट हुए हैं अभी 2021 में। ये मॉस्किटोज, फ्लाइज और टिक्स के बाइट के थ्रू भी फैलता है। क्वेश्चन में स्टेटमेंट में क्या लिखा था कि ये सिर्फ ओनली वर्ड मेंशन था कि सिर्फ सलाइवा या कंटेमिनेटेड वाटर एंड फूड के थ्रू फैलता है, पर ऐसा नहीं है। सलाइवा और और कंटेमिनेटेड वाटर एंड फूड के थ्रू तो फैलता ही है, उसके अलावा मॉस्किटोज, फ्लाइज और टिक्स के थ्रू भी जो है ये स्प्रेड होता है। तो स्टेटमेंट टू इसीलिए हमारा गलत था। एलएसडी अगर हम जनरली देखें तो ये अफ्रीका और वेस्ट एशिया की कंट्रीज में ज्यादातर मिलता है, पर इंडिया और साउथ एशिया जो है आपका उसमें अब इसके केसेस जो हैं इस साल देखने को हमें मिले हैं। ओके, ऑलराइट, चलिए फोर्थ क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। पॉलिटी का क्वेश्चन है, the cabinet committee on security is chaired by ministry of home affairs. अब आप इसको पॉलिटी में रख लो क्वेश्चन को चाहे, या आप इसको डेवलपमेंट current affairs के उसमें डाल लो, ठीक है। तो cabinet committee on security is chaired by ministry of home affairs. दूसरा कहता है कि जो कैबिनेट कमेटी ऑन सिक्योरिटी है ये नेशनल सिक्योरिटी से रिलेटेड जो भी इंपॉर्टेंट अपॉइंटमेंट्स होती हैं या डिफेंस का जो कोई एक्सपेंडिचर होता है या कोई इंपॉर्टेंट नेशनल सिक्योरिटी का इशू होता है तो उसके ऊपर डिसीजन लेती है। आपको बताना है कौन सा स्टेटमेंट इनमें से करेक्ट है। One only, two only, both, D. अब आप इसको कहोगे कि सर ये तो स्टैटिक का क्वेश्चन है, तो पॉलिटी का क्वेश्चन है, पर ये न्यूज में था इसीलिए हमने इसको क्वेश्चन डाला करंट में। अब तो मैं इसीलिए आपको कह रहा हूं ना कि आप इसको चाहे पॉलिटी में रख लो चाहे करंट में रख लो, ठीक है, क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है लेकिन ये तो आंसर इस केस में क्या होगा, देखो पहला स्टेटमेंट गलत है क्योंकि जो आपका कैबिनेट कमेटी ऑन सिक्योरिटी है इसको चेयर कौन करता है, इसको चेयर करता है प्रधानमंत्री, प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी, ओके, वो चेयर करेंगे, तो इसीलिए पहला स्टेटमेंट गलत है, ठीक है, ऑप्शन ए गया, सी गया। दूसरा स्टेटमेंट जो वो बिल्कुल सही है, कैबिनेट कमेटी ऑन सिक्योरिटी जो है वो सारे इंपॉर्टेंट डिसीजंस लेती है, चाहे वो नेशनल सिक्योरिटी का जो स्ट्रक्चर है उससे रिलेटेड कोई अपॉइंटमेंट हो, नेशनल सिक्योरिटी का कोई इशू हो या डिफेंस का कोई एक्सपेंडिचर हो, तो उससे इंपॉर्टेंट इश्यूज जो है कैबिनेट कमेटी ऑन सिक्योरिटी ही लेती है। तो आंसर इस केस में ऑप्शन बी टू ओनली हो जाएगा, ठीक है। तो cabinet committee on security news में क्यों था ये, क्योंकि अभी रिसेंटली जनवरी के महीने में ही इन्होंने एक डील क्लियर की थी अराउंड 48,000 करोड़ की, जिससे ये 83 इन्होंने कहा था कि तेजस एक्वायर करेंगे इंडियन एयरफोर्स के लिए। अब ये कोई नहीं पूछने वाला कि कितने करोड़ की डील साइन करी या कितने तेजस लेने की बात हुई है, ये बैंक के पेपर के हिसाब से चला गया, उनमें आते हैं इस तरह के क्वेश्चन की आपसे अमाउंट पूछ लिया या कितने तेजस। ये epfo में या यूपीएससी के या State services के एग्जाम में भी नहीं आएगा, लेकिन जिस तरह से क्वेश्चन हमने फॉर्म किया कैबिनेट कमेटी ऑन सिक्योरिटी का, वो आपसे पूछ सकते हैं, ठीक है। प्राइम मिनिस्टर जो है इसको चेयर करते हैं और मेजर डिसीजंस जो आपका स्टेटमेंट टू था वो बिल्कुल करेक्ट था, वो ये कैबिनेट कमेटी ऑन सिक्योरिटी लेता है। क्लियर है? चलिए ओके, फिफ्थ क्वेश्चन देखेंगे, सीरियल एक्सपोर्ट, ठीक है। कोविड आया, लॉकडाउन लगा, इकोनॉमी सारी की सारी डिक्लाइन कर गई, लेकिन कंटिन्यूअसली 2020 में हमने एक चीज देखी कि एक ऐसा सेक्टर था जिसने इंडियन इकोनॉमी को होल्ड करके रखा, जो एक तरह से इंडियन इकोनॉमी की स्ट्रेंथ बना रहा, और वो था एग्रीकल्चर सेक्टर। सारे सेक्टर्स में हमें नेगेटिव ग्रोथ देखने को मिली, पर ये एक सेक्टर था जिसमें हमें पॉजिटिव ग्रोथ देखने को मिल रही थी एग्रीकल्चर सेक्टर के अंदर, तो इसीलिए कंटिन्यूअसली न्यूज में बना रहा पिछले एक साल, ठीक है। तो सीरियल एक्सपोर्ट से रिलेटेड आपको कुछ स्टेटमेंट्स गिवन है। पहला स्टेटमेंट कहता है कि राइस और वीट जो है ये they together account for 95% share of the cereal export. चावल और आपका अनाज जो है 95% सीरियल एक्सपोर्ट है। Nepal is one of the major export destination for wheat and non basmati rice in 2019-20। 2019-20 में नेपाल जो था वहां पर हमारा एक्सपोर्ट जा रहा था मेजरली किसका, वीट का और नॉन बासमती राइस का। आपको बताना है इनमें से कौन सा स्टेटमेंट जो है ये करेक्ट है। A one only, B two only, C both या फिर डी नीदर वन नर टू। ये न्यूज़पेपर में आता रहता है इस तरह का डाटा, इसीलिए इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो आंसर यहाँ पर होगा ऑप्शन बी। पहला स्टेटमेंट गलत है, पहला स्टेटमेंट गलत है। क्यों गलत है? क्योंकि यहाँ पर वीट लिखा हुआ है, वीट हटा दो यहाँ पर से अगर, तो राइस जो है ये 95% शेयर रहता है इसका हमारे टोटल सीरियल्स के एक्सपोर्ट में। जितना हम टोटल एक्सपोर्ट करते हैं सीरियल्स का, उसमें से 95% शेयर जो है वो राइस का रहता है। वीट का तो सिर्फ अराउंड 4.3% रहता है, ठीक है। तो इसीलिए पहला स्टेटमेंट गलत है। दूसरा स्टेटमेंट बिल्कुल सही है, नेपाल में हमारा वीट और नॉन बासमती राइस जाता है, मेजर एक्सपोर्ट है, ठीक है। तो सीरियल एक्सपोर्ट की अगर हम बात करें तो हिंदुस्तान जो है मेजर एक्सपोर्टर्स में आता है वर्ल्ड के इंपॉर्टेंट हम कुछ सीरियल्स हैं जैसे wheat, paddy, sorghum, millet, barley, maize, ये सब एक्सपोर्ट करते हैं, ठीक है। लेकिन जो राइस का शेयर है वो अराउंड 95.7% था 2019-20 में, और इसमें बासमती और नॉन बासमती राइस दोनों आ जाता है। लेकिन बाकी के जो बचे हुए हैं आप देखो वो तो वो 4.3 है, तो वीट जो है वो इस 4.3 में आता है, इसीलिए हमारा पहला स्टेटमेंट गलत था, मैं आपको बता चुका हूं। एक्सपोर्ट डेस्टिनेशन की अगर हम बात करें, वीट हमारा मेनली कहां पर जाता है, नेपाल, बांग्लादेश, यूएई, सोमालिया जैसी कंट्री में। अगर हम नॉन बासमती राइस की बात करें तो उसमें भी नेपाल, बेनिन, यूएई, सोमालिया आ गया। बासमती राइस की बात करें तो ये ईरान, सऊदी अरेबिया, इराक और यूएई जैसी कंट्रीज में जाता है। ये डाटा बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है, कई बार यूपीएससी ऐसे डाटा के ऊपर सवाल पूछ लेता है।
सिक्स्थ क्वेश्चन देखेंगे। सिक्स्थ क्वेश्चन भी न्यूज में थी, इंटरनेशनल अफेयर्स से रिलेटेड है, तो इसीलिए हमारा एक बार करना जरूरी है। दो चांसेस ऑफ बीइंग आस्क्ड थोड़े से कम है, ठीक है। World's oldest known cave art is discovered from Liang Tedongnge cave, okay. और ये जो लियांग केव है this is located in island of Sulawesi, Indonesia, okay. तो आपको बताना है कौन सा स्टेटमेंट जो है करेक्ट है, ठीक है। सब तो अगर न्यूज़पेपर को रेगुलरली फॉलो कर रहे हो तो जनवरी में इस केव का और, अ, अ, केव आर्ट का जो है न्यूज़ में आया था, इसी वजह से क्वेश्चन इसको डाला गया है। आंसर यहाँ पर सी होगा, दोनों स्टेटमेंट्स करेक्ट हैं। तो आर्कियोलॉजिस्ट ने रिसेंटली दुनिया की सबसे पुरानी केव आर्ट, गुफा आर्ट जो है, जो एक लाइफ साइज्ड पिक्चर है एक वाइल्ड पिग का, जो अराउंड, अ, आर्कियोलॉजिस्ट्स का कहना है कि ये जो आर्ट है इसको अराउंड 45,500 इयर्स एगो पहले पेंट किया गया था इंडोनेशिया में, ठीक है। और ये हमें कहाँ पे मिली है? लियांग केव्स में, जो सुलावेसी आइलैंड इंडोनेशिया में है, ठीक है। तो लोकेशन पता होनी चाहिए, कंट्री पता होनी चाहिए कि कहाँ पर मिली है, ओके। चलिए सेवेंथ क्वेश्चन देखेंगे, related to environment, okay. Environment current affairs का बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट बन जाता है। Water pollution by organic waste is measured in term of biological oxygen demand. Biological oxygen demand के हिसाब से आप बताते हो कि एक जो वाटर बॉडी है उसमें कितना पोल्यूशन है because of the organic waste. Statement 2 क्या कह रहा है, अमोनिया जो है वो पानी का, पानी के अंदर जो अमाउंट ऑफ ऑक्सीजन होता है उसको रिड्यूस कर देता है, because जो अमोनिया है वो ऑक्सीडाइज हो जाता है, ओके। तो इसमें से आपको बताना है कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है, पहला, दूसरा, दोनों या फिर नीदर वन नर टू। तो इस केस में आंसर क्या होगा? इस केस में आंसर होगा आपका ऑप्शन सी, दोनों स्टेटमेंट्स आपकी करेक्ट हैं। देख लेते हैं। सबसे पहले तो न्यूज में क्यों था? न्यूज में इसीलिए था क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने एक सुओ मोटो केस लिया related to the pollution of water bodies by untreated sewage, जो अनट्रीटेड सीवेज की वजह से वाटर पोल्यूशन हो रहा है, और एक अर्जेंट पिटीशन भी फाइल की थी दिल्ली जल बोर्ड ने। दिल्ली जल बोर्ड ने सुप्रीम कोर्ट को कहा था कि सुप्रीम कोर्ट अपने, अ, जो हरियाणा स्टेट है उसको आदेश दे कि वो इमीडिएटली जो पॉल्यूटेंट्स हरियाणा स्टेट डिस्चार्ज कर रहा है, जो हरियाणा की फैक्ट्रीज इंडस्ट्री जो कंटिन्यूअसली पोल्यूशन को यमुना नदी में डिस्चार्ज कर रहे हैं उसको रोका जाए, क्योंकि that is continuously polluting the river. तो ये इसी वजह से न्यूज में था। और जब ये सुप्रीम कोर्ट सारी हेयरिंग कर रहा था तो हमारे सामने प्रॉब्लम आई सबसे ज्यादा इफेक्ट ऑफ अमोनिया की। तो अमोनिया जो है, जो इंडस्ट्रीज रिलीज कर रही हैं या जो वेस्ट, अ, पानी में छोड़े जा रहे हैं, जिसकी वजह से अमोनिया कंटेंट जो है वो, अ, रिवर बॉडीज के अंदर बढ़ रहा है। अब अमोनिया करता क्या है, सबसे पहले तो ये पानी का, पानी के अंदर जो ऑक्सीजन होता है, जो अमाउंट ऑफ ऑक्सीजन होता है उसको कम कर देता है, ठीक है। बिकॉज ये जो, अ, अमोनिया, अ, होता है, it is as it is transformed to oxidise form of nitrogen, ठीक है। तो ऑक्सीडाइजेशन के प्रोसेस की वजह से ये ऑक्सीजन को यूज करता है जो पानी का ऑक्सीजन होता है, ठीक है। तो इसी वजह से हम कहते हैं कि ये बायोलॉजिकल ऑक्सीजन डिमांड को बढ़ा देता है। अब बायोलॉजिकल ऑक्सीजन डिमांड क्या होता है? बायोलॉजिकल ऑक्सीजन डिमांड को अगर हम डिफाइन करें तो it represents the amount of oxygen जो बैक्टीरिया होते हैं पानी के अंदर। अब कुछ भी ऑर्गेनिक वेस्ट जा रहा है, नाइट्रोजन जा रहा है, अमोनिया जा रहा है, जो भी ऑर्गेनिक वेस्ट जा रहा है उसको बैक्टीरिया कंज्यूम करेंगे। तो जितना ज्यादा ऑर्गेनिक वेस्ट पानी के अंदर जाएगा उतने ज्यादा बैक्टीरिया उसको कंज्यूम करेंगे और बैक्टीरिया को एनर्जी चाहिए, बैक्टीरिया ऑक्सीजन इंटेक करेंगे, जिसकी वजह से पानी का जो ऑक्सीजन, बायोलॉजिकल ऑक्सीजन डिमांड है वो बढ़ जाएगा, ठीक है। तो पानी का अगर बायोलॉजिकल ऑक्सीजन डिमांड बढ़ जाएगा तो जो बाकी की स्पीशीज हैं उनके लिए अब जो ऑक्सीजन शेयरिंग है वो कम हो जाएगी ऑटोमेटिकली। जैसे कोविड के टाइम पर अब ऑक्सीजन डिमांड इतनी ज्यादा बढ़ गई है अब, क्योंकि सबको कोविड की प्रॉब्लम हो रही है, कोविड बहुत स्पीड से फैल रहा है, कोरोना बहुत स्पीड से फैल रहा है, तो कोरोना बहुत स्पीड से फैल रहा है तो मरीज ज्यादा हो गए हैं, मरीज ज्यादा हो गए हैं तो ऑक्सीजन तो पहले जितनी प्रोड्यूस हो रही थी उतनी प्रोड्यूस हो रही है, लेकिन मरीज इतने ज्यादा हो गए हैं कि वो डिमांड एकदम से बढ़ गई है, जिसकी वजह से प्रॉब्लम आ रही है। सिमिलरली वाटर बॉडी के अंदर होता है, जब आपने ज्यादा ऑर्गेनिक वेस्ट डाल दिया तो बैक्टीरिया ज्यादा कंज्यूम करेंगे, जिसकी वजह से ऑक्सीजन की डिमांड बढ़ जाएगी, ठीक है। और उसकी, उस, उस प्रॉब्लम की वजह से जो है हम ये कहते हैं कि जो बाकी की स्पीशीज है उनको प्रॉब्लम आती है, ठीक है। Water pollution by organic waste is thus measured in terms of BOD. जितनी ज्यादा बायोलॉजिकल ऑक्सीजन डिमांड है वी कैन से कि उतना ज्यादा उस बॉडी, उस वाटर बॉडी के अंदर पोल्यूशन है, और आपका स्टेटमेंट वन में यही स्टेटमेंट लिखा था तो वो करेक्ट हो जाता है, ठीक है। साथ ही साथ अगर पानी के अंदर, वाटर बॉडी के अंदर अमोनिया की जो कंसेंट्रेशन है, अमोनिया जो है वो वन पीपीएम से ज्यादा है, तो वो उस वहां पे फिशेस के लिए टॉक्सिक हो जाता है, ठीक है। सिमिलरली ह्यूमंस अगर ऐसा वाटर कंज्यूम कर रहे हैं जिसमें अमोनिया लेवल्स एक पीपीएम से ज्यादा है, तो विद इन टाइम उनके इंटरनल ऑर्गन्स डैमेज हो सकते हैं। जो आपका ब्यूरो ऑफ इंडियन स्टैंडर्ड्स है वो क्या कहता है कि जो एक्सेप्टेबल मैक्सिमम लिमिट है अमोनिया में जो ह्यूमंस के ड्रिंकिंग वाटर में हो सकती है वो 0.5 पीपीएम है, ठीक है। तो ये भी आपको पॉइंट्स याद रखने हैं कि ब्यूरो ऑफ इंडियन स्टैंडर्ड्स कितना कह रहा है, 0.5 पीपीएम। ऑलराइट, चलिए, तो ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो जाती है सारी information. Okay, now let us move to the last question. Polity का क्वेश्चन है वंस अगेन, जनवरी में, अ, ये था, थोड़ा सा न्यूज में आया, उससे पहले भी, अ, न्यूज में चल रहा था जब डोनाल्ड ट्रंप प्रेसिडेंट थे, ठीक है। अ, इम्पीचमेंट, अ, जो प्रोसेस है उनके अगेंस्ट, अ, शुरू किया गया था। तो no US president has ever been remove from office through impeachment. Second statement कहता है in India impeachment against the president can be initiated by either house of parliament. तो क्वेश्चन आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है, ठीक है। अ, पॉलिटी में आप इसको रख सकते हैं वंस अगेन, या current affairs में रखिए, आपकी मर्जी है। तो ऑप्शन यहाँ पर क्या हो जाएगा, आंसर यहाँ पर क्या हो जाएगा, पहला स्टेटमेंट बिल्कुल सही है, आज तक कोई भी यूएस प्रेसिडेंट जो है इंपीच नहीं हुआ है। दूसरा स्टेटमेंट भी बिल्कुल सही है, अगर आप हिंदुस्तान के प्रेसिडेंट को, राष्ट्रपति को इंपीच करना चाहते हैं तो वो जो प्रोसेस है वो आप लोकसभा में भी शुरू कर सकते हो या राज्यसभा के लोग भी शुरू कर सकते हैं। तो दोनों स्टेटमेंट सही है, तो आंसर यहाँ पर सी हो जाएगा, बोथ वन एंड टू, ठीक है। तो एक बार देख लेते हैं।
तो अगर आप यूएस का संविधान देखते हो, कॉन्स्टिट्यूशन देखते हो, तो वहाँ पर सीधा सीधा लिखा गया है कि प्रेसिडेंट जो है उसको हटाया जा सकता है ट्रीजन के लिए, अगर देश के साथ कोई गद्दारी, ब्राइबरी, रिश्वतखोरी या कोई और क्राइम या मिसडेमिनर जो है प्रेसिडेंट ने किया है। 2019 में यूएस प्रेसिडेंट के खिलाफ, 1998 में बिल क्लिंटन के खिलाफ और 1868 में एंड्रयू जॉनसन के खिलाफ जो है इंपीचमेंट प्रोसेस शुरू किए गए और हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव ने इनको इंपीच भी कर दिया। लेकिन एक प्रेसिडेंट को हटाने के लिए पहले हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव ने अगर इंपीच कर दिया तो सेनेट अगर उसको पास करेगा तभी वो इंपीच होगा। इंडिया में भी सेम प्रोसेस है, अगर राज्यसभा ने इनिशिएट कर दिया इंपीचमेंट का प्रोसेस और राज्यसभा में इंपीच हो गया प्रेसिडेंट, तो उसके बाद वो लोकसभा के पास जाएगा, तो लोकसभा भी अगर इंपीच करेगा तभी प्रेसिडेंट हटेगा। इंडिया में भी सेम प्रोसेस है, ठीक है। तो यूएस में भी जो ट्रंप है उनको 2019 में इंपीच कर दिया गया था, लेकिन अल्टीमेटली सेनेट जो है, जैसे इंडिया में राज्यसभा है वैसे अ, अमेरिका में सेनेट है, ठीक है। तो सेनेट ने वो इंपीचमेंट पास नहीं किया, इसी वजह से ट्रंप भी इंपीच नहीं हुए। तो हम क्या कहते हैं कि आज तक कोई भी यूएस का राष्ट्रपति ऑफिस से इंपीच नहीं हुआ है। इंडिया में प्रेसिडेंट जो है उसके रिमूवल के लिए क्या लिखा गया है कॉन्स्टिट्यूशन में? कॉन्स्टिट्यूशन में सिर्फ एक टर्म लिखी गई है, वायोलेशन ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन, ठीक है। आपको पता होना चाहिए ये भी, वो पूछ सकता है कि the constitution of India mentions which grounds for the impeachment of the president. तो सिर्फ एक यहाँ पर ये शब्द लिखा गया है और इसको डिफाइन नहीं किया गया है कि वायोलेशन ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन का क्या मतलब है। जैसे अमेरिका के संविधान में तो लिख दिया ना कि भाई ट्रीजन, ब्राइबरी ये सब करता है तो इंपीच कर सकते हैं। इंडिया में सिर्फ ये, इंडिया के संविधान में सिर्फ ये लिखा है कि violation of the constitution, all right. और इंपीचमेंट प्रोसेस जैसे कि मैंने आपको बताया लोकसभा में भी शुरू किया जा सकता है, राज्यसभा में भी शुरू किया जा सकता है, ऑल राइट। चलिए ओके, तो यहाँ पर हमारे ये 8 क्वेश्चंस जो हैं वो डन हो गए हैं। आई होप आपको मजा आया होगा और बहुत सी चीज़ें सीखने को मिली होंगी, ठीक है। ऐसे ही हम वीडियोस देखते रहेंगे रेगुलरली, एंड कोई भी सजेशन हो, कोई भी डाउट हो, कमेंट सेक्शन में आप पोस्ट कर सकते हैं। बाकी की वीडियोस आपकी स्क्रीन के ऊपर हैं और जो पेड कोर्स है, जो नॉन वीडियो पेड कोर्स है, MCQ कोर्स है epfo के लिए, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वो भी आप देख सकते हैं, ठीक है। चलिए मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक all the best and bye bye.